हेलो दोस्तों, मैं हूं सतीश और आज इस video में हम देखने वाले how to identify original size and manufacture of any SD card from any Android phone. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाके आपको ऐप डाउनलोड करना है, उसका नाम है sd insight. तो टाइप कीजिए S T I N S I G H T. दोस्तों अगर आप ऑनलाइन memory card ऑर्डर करते हैं तो आपको काफ़ी डिस्काउंट मिल जाता है। स्नैपडील और ईबे ऐसी साइट से जो 90 से 95 तक ऑफर दे देती है। और अगर आप लोकल मार्केट से या रेलवे स्टेशन से या फिर बाहर कहीं से भी खरीदते हो तो वो most of the time duplicate होते या फिर ख़राब होते। फिर भी आपको खरीदना है तो आप इस एप्लीकेशन का यूज़ करके उसकी रियलिटी जान सकते हो। जैसे ही आप ऐप ओपन करोगे तो आपका memory card by default select हो जाएगा और जो मैन्युफैक्चर है उसका ऑफिशियल लोगो दिखाई देगा। उसके बाद आपको Model नंबर दिखेगा, उसके बाद जो ओरिजिनल साइज़ है वो जीबी में दिखाई देगी, उसके बाद जो मैन्युफैक्चरर डेट है वो दिखाई देगी। अब आपको कार्ड का मेटा डेटा देखना है, उसके लिए आपको आई बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद में जो इन्फॉर्मेशन चेक करनी है वेरिफिकेशन के लिए वो मैं बताता हूँ। आपको सबसे पहले देखना है मैन्युफैक्चरर, उसके बाद देखना है प्रोडक्ट रिवीजन। वो अगर जैसे यार मेरा यहाँ पे 3.0 है, अगर आपका 0 होगा तो आपका memory card बहुत ही स्लो चलेगा। उसके बाद आपको देखना है CRC7 जो कि मीडिया सपोर्ट के लिए होता है और यहाँ पे ये कंपलसरी है कि ये ओके पे रहना चाहिए। उसके बाद आपको देखना है CPRM जो कि सिक्योरिटी फॉर रिकॉर्डेबल सर्विसेज के लिए यूज़ होता है। यहाँ पे मैं एक और चीज़ बता देना चाहता हूँ, अगर सैंडिस्क का आपने sd card लगाया है और वहाँ पे दिखाई दे रहा है सैमसंग का है, और अगर आपने सैमसंग का लगाया है और आपको दिखाई दे रहा है कि ये टाइटेनियम का है या और किसी का है, तो समझ लेना भैया कि कोई झोल है। समझ लो मैं जो ये बकबक कर रहा हूँ उसमें से आपको कुछ भी समझ नहीं आया, तो सीधा आपका कार्ड इंसर्ट करो और आप ये देखो, पहले में आएगा ओरिजिन इज अननोन या फिर आ सकता है कि card is invalid. So that's all guys, thank you for watching the video. Please like, comment and subscribe to my channel. Signing out.